हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी एक बुक माथ उसके लिए हमें चाहिए एक स्क्वेर पीपर वो आप कोई भी कलर का ले सकते हैं इस पीपर को इस तरीके से हम फोल करेंगे फिर इसे यो हाँ फोल करें फिर उसका एक फोल यो फोले इस कॉर्णर को उपर की तरफ फोल करें सेम इसी तरीके से दूसरा साइड भी करें आप एक एक पाट करके उसे अंदर की तरफ खुशाएं यह जब घुश गया दोनों तरफ अगर घुश जाए तो उसके बाद यह हो गया दोनों तरफ घुश गया यह इस तरीके से हो जाएगा रेडी अब इसके उपर हम करेंगे डेकोरेशन यह है हमारे पास एक स्ट्रिप इससे बनेगा एक फ्लावर इसे पूल करें यह बन गया फ्लावर इसके एक्स्ट्रा पार्ट को कट-कट आप कुछ भी डेकोरेशन कर सकते हो यह फ्लावर लगा सकते है या आप इस पर अपना नाम लिख सकते हो या इस पर आप कोई ड्राइंग बना सकते हो जो आपको पसंदू वो डेकोरेशन आप इस पर कर सकते हो चाहे आप इसे जितना भी कलरफुल जितना भी सुन्दर उतना बना सकते हो अगर आप इसे फ्लावर लगाएंगे तो इस फ्लावर में लगाएंगे ब्लू और इसे एक साइड में चिपका देजाएंगे अब यह बन गया हमारा बुक मांक इसे अपने बुक में यहां तक आपने बुक पड़ी हो उस बुक में आप करके लगाएंगे यह हो गया हमारा बुक मांक रेडी